बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी भूमिहार और ब्राह्मण को अपना पालतू नहीं समझे। का संकेत है कि आने वाले दिनों में ये कम्युनिटी भारतीय जनता पार्टी को औकात दिखा देगी कि वो कितने पानी में है। और Bihar में Giriraj Singh छोड़िए, मैं भी उसी कंस्टिट्यूंसी से, उसी बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ, Giriraj Singh को भी बेगूसराय में तो अब आने वाले दिनों में बड़ी मुश्किल हो जाएगी।
Bihar में एनडीए सरकार की सत्ता से जाने के बाद भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं वो लगातार सरकार पर हमलावर हैं। कांग्रेस के भी कई ऐसे लीडर हैं जिनको निशाना बनाया जाता है, खा वो ईडी का मामला हो, सोनिया और राहुल को लेकर के भी जिस तरह से कांग्रेस के लोगों ने प्रदर्शन किया उस पर बीजेपी ने हमला किया और ख़ासतौर से प्रधानमंत्री मोदी ने भी अपनी कई ऐसी तकरीर, ऐसे भाषण में इस बात का भी तज़किरा किया। लेकिन कांग्रेस के लोग भी भारतीय जनता पार्टी के लोगों को कई ऐसे इशू है जिन पर घेरते हुए नजर आ रहे हैं। हमारे साथ Bihar कांग्रेस के पूर्व पदाधिकारी Amrendra प्रताप जी बात करने के लिए, Amrendra Singh जी हैं जो खुल करके अपनी बात पार्टी से लेकर के कई स्तर पर रखते हैं, ये प्रवक्ता भी रह चुके हैं। कई ऐसे मामले हैं जिसको लेकर के Giriraj Singh जैसे बीजेपी के नेता हैं Bihar में, वो लगातार कांग्रेस को भी घेरते रहे हैं। लेकिन इस बार जो वो श्रीकांत त्यागी का मामला हुआ नोएडा में, उसको लेकर के वो उस तरह से मुखर नहीं है, लेकिन यहाँ के इशू पर वो आप लोगों को घेर रहे हैं।
नहीं, यही तो मैं कहना चाह रहा हूँ कि बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी भूमिहार और ब्राह्मण को अपना पालतू नहीं समझे। अभी जो श्रीकांत त्यागी के साथ हुआ, जिस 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 तरह के बड़े पैमाने पर वहाँ लोग जो इकट्ठा हुए, मैंने कहता हूँ कि श्रीकांत त्यागी ने अच्छा किया, लेकिन श्रीकांत के त्यागी के परिवार के साथ जिस तरह के लोग व्यवहार किए, जिस तरह से पुलिस प्रशासन किया, जैसे लग रहा था कि बहुत बड़ा टेररिस्ट है, दाऊद इब्राहिम से उसका साठगांठ है, इस तरह से उसकी बिजली पानी काट दी गई, उसके बच्चे को पकड़ लिया गया, उसकी वाइफ को थाना में बैठाया गया। तो मैं समझता हूँ कि जो भूमिहार के बहुत बड़े अलमदार बनते हैं, ये Giriraj Singh बात बात पर ट्वीट करते हैं, तो आज कहाँ है वो, आज कहाँ पर हैं? आज
अभी उनका ट्वीट आया, अभी भी ट्वीट आया है तेजस्वी को लेकर के मेरे टीकी पर टिप्पणी किया।
लेकिन ले, लेकिन लेकिन इस कम्युनिटी पर, जो कम्युनिटी का वो प्रतिनिधित्व करते हैं, जिस समाज का वो प्रतिनिधित्व करने का दावा करते हैं, उस पर जब आका हमला होता है, जब उस पर चोट होता है, उस पर जब प्रहार होता है, तब तो उनके मुंह में दही जम जाता है। आज आज भारतीय जनता पार्टी में भूमिहार और ब्राह्मणों की क्या स्थिति है, वो तो वो आप नितिन गडकरी को देख लीजिए कि उनको भी मेन स्ट्रीम से हटा दिया गया, क्योंकि वो भी उस दल में कुछ सही बात बोलने की हिम्मत करते थे, उनको हटा दिया गया। तो इस तरह से भारतीय जनता पार्टी अगर भूमिहार और ब्राह्मणों को समझता है कि वो मेरा गुलाम है, तो वो गलतफहमी में है। लोग जागृत हो।
जिस तरह का वहाँ का प्रशासन ने काम किया, उसके कारण मैं समझता हूँ कि इसमें जो आपसी एकता हुआ, पाँच लाख की गैदरिंग थी, मैं पूरे प्रदेश जो नॉर्थ एरिया का, राजस्थान का, Bihar का, मैं, मैं ये कहते हैं यूपी का, सारे लोग झारखंड से सारे लोग इकट्ठे हुए और ये गोलबंदी हुई। और ये इस बात का संकेत है कि आने वाले दिनों में ये कम्युनिटी भारतीय जनता पार्टी को औकात दिखा देगी कि वो कितने पानी में है। और Bihar में Giriraj Singh छोड़िए, मैं भी उसी कंस्टिट्यूंसी से, उसी बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ, Giriraj Singh को भी बेगूसराय में तो अब आने वाले दिनों में बड़ी मुश्किल हो जाएगी।
नहीं, लेकिन वो तो हमेशा ये कहते हैं कि जो अपर कास्ट के लोग हैं वो कांग्रेस को छोड़ चुके हैं। हिंदुओं में जो बड़ी जाति के लोग हैं वो कांग्रेस को छोड़ चुके हैं, वो बीजेपी के साथ और मोदी के विजन के साथ आ चुके हैं।
उनकी गलतफहमी है। विधानसभा विधान काउंसिल का जो चुनाव हुआ उनको औकात पता चला कि नहीं पता चला? सच्चिदानंद राय का उन्होंने टिकट काट दिया, सच्चिदानंद राय पूरे थम्पिंग मेजोरिटी से चुनाव जीत के आए कि नहीं आए? बोलने के लिए कुछ भी बोल देने से क्या होता है? कहाँ पर कहाँ चले गए, कितने पानी में चले गए? बोचहा में चुनाव हुआ तो कहाँ चले गए? ये चुनाव हुआ तो वहाँ कहाँ चले गए उनकी औकात? तो वो, वो ज़मीन पर नहीं है, वो बात नहीं है, हल्ला करने से नहीं होने वाला है। भारतीय जनता पार्टी से मोह भंग भारतीय जनता पार्टी से इस दोनों कम्युनिटी भूमिया ब्राह्मणों का हो गया है और वो भारतीय जनता पार्टी को सबक सिखाने के लिए इंतजार में बैठा हुआ है। ये कम्युनिटी स्वाभिमान के साथ कोई समझौता नहीं करता है। जिस तरह से अन्नू त्यागी के साथ वहाँ किया गया, जिस तरह से थाने में बैठाया गया, जिस तरह से उसके पिताजी को, श्रीकांत त्यागी के पिता को उठा के वहाँ लाया गया, ये स्वाभिमान पर चोट हुआ है और इससे पूरे आक्रोश है इस कम्युनिटी में। और ये कम्युनिटी उनको औकात बिना बताए हुए, ये झुकने वाला नहीं है। ये जिससे लड़ता है आर पार की लड़ाई लड़ता है और उसका फैसला वो करके रहता है, वो पीछे बैक, बैक नहीं होता है।
लेकिन Amrendra जी, सवाल ये है कि जिस प्रदेश में कार्रवाई हुई उस प्रदेश के मुखिया यानी योगी आदित्यनाथ, वो कहते हैं कि सब लोग हमारे साथ हैं, धार्मिक बातें भी करते हैं। यही वजह है कि कांग्रेस का बहुत ऐसा वोट था जिस पर उन्होंने सेंध लगा दी और उसका फ़ायदा भी हुआ। लेकिन आप लोग ये बोलते हैं कि ब्राह्मणों के दुश्मन है वो लोग और कार्रवाई भी हुई, इसका भी आप हवाला दे रहे हैं।
नहीं, ये, ये ठीक है, ये मैं मानता हूँ कि पिछले दिनों उनके चाल में, उनके सब्ज बाग में, उनके शब्दों में लोग जोगी के भगवा रंग में फंस गए थे, लेकिन अब उनका चाल चरित्र उजागर हुआ है। अब वो चाल चरित्र उजागर हुआ है और जिस तरह से वहाँ यूपी में ब्राह्मण और भूमिहारों के साथ जिस तरह से वो एक तरफा कार्रवाई प्रशासनिक तौर पर जिस तरह से टॉर्चर किया जा रहा है कि अब उन लोगों को ये अपने इज्जत प्रतिष्ठा की रक्षा के लिए उन लोगों ने कमर कसा। उसका परिणाम है कि नोएडा में पाँच लाख की गैदरिंग, सरकार हिल रही है, पाँच लाख की गैदरिंग हुई और वो ये लोग ने तय किया है कि मैं बिना इनको औकात बताए, मैं इनके इनको ज़मीन पर जनों दिखाए, मैं अब चुप बैठने वाला नहीं हूँ।
उसका असर Bihar में भी पड़ेगा?
पड़ेगा, पड़ेगा, पड़ रहा है, पड़ेगा, पड़ेगा। ये जिस तरह से कार्तिक कुमार पर हमला कर रहे हैं, इनके यहाँ सारे लोग अच्छे हैं, तो ये ये पड़ेगा उसको निश्चित नहीं।
नहीं तो कार्तिकेय मास्टर ने भी यही कहा कि हाँ। जिस कम्युनिटी के आदमी को आरजेडी यानी गठबंधन के लोगों ने इज्जत दी, मंत्रालय दिया, यही पेट में असल दर्द है भाजपा को। और वही बात आप कह रहे हैं।
यही है, यही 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 भारतीय जनता, यही है ही उसके पास वही है। अरे कैलाशपति मिश्रा ने जिसको खड़ा किया, जिस सुशील मोदी को, उस सुशील मोदी ने कार्तिक के खिलाफ में बयानबाजी कर रहा है। कार्तिक पर कौन, कार्तिक सिंह पर क्या चार्ज है? कोई चार्ज नहीं, पुलिस ने तो बड़ी कर दिया है, उसके बावजूद भी वो हंगामा कर रहे हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ में मुझे तकलीफ है, एक बात का है कि कांग्रेस को मैं भी मानता हूं जो सम्मानजनक जगह मिलना चाहिए था उसमें कुछ कमी हुई। जो बना था कि हमारे उन्नीस विधायक थे, हमारे चार मंत्री के दावेदार होते, उसमें निश्चित तौर पर एक भूमिहार और ब्राह्मण को सामंजस्य करना चाहिए। आने वाले दिनों में मुझे उम्मीद लगता है कि इस पर ये जो महागठबंधन का नेतृत्व है उस पर विचार करेगा और इस इन भूमिहार और ब्राह्मणों को भी मंत्रिमंडल में कांग्रेस के जो विधायक दल के लीडर हैं या पार्टी के प्रेसिडेंट, उन लोगों को उसमें सामंजस्य किया जाएगा। मुझे ऐसा लगता है।
आप लोग आप लोग दिल्ली में थे, सुनने में आया कि राहुल गांधी तक ये बात पहुंची है कि भाई हमारी जो भागीदारी है वो और बढ़नी चाहिए कैबिनेट में, हम बड़ी पार्टी हैं, पुरानी पार्टी है और हमेशा हमने सहयोग किया है और हमारी वजह से भी इस वक्त सत्ता में आप हैं, तो क्या उम्मीद लगता है कि यहाँ नीतीश कुमार या तेजस्वी हिस्सा देंगे?
उसमें सीएलपी नहीं, उसमें सीएलपी और पार्टी के प्रेसिडेंट दोनों आदमी वहाँ मिले थे। मिलने वाले में हम लोग नहीं थे, उसमें जाके मिले थे और उनकी बात अच्छी हुई है। और मुझे लगता है कि प्रभारी इसी दृष्टिकोण से 24 को आने वाले हैं, संभवतः वो आ रहे हैं अभी तक के प्रोग्राम के अनुसार, और वो महागठबंधन के शीर्ष नेतृत्व से इस मुद्दे पर बात करेंगे।
तो ये थे Amrendra जी, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि कांग्रेस कई ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर के हमेशा से बेहतर पॉलिसी रखी है, लेकिन giriraj Singh वो एक ऐसे नेता है जो वो कहते हैं कि भूमिहार समाज के विकास के लिए, उनके उत्थान के लिए हमने हमेशा आवाज़ उठाई है, लेकिन श्रीकांत त्यागी पर जिस तरह से पुलिसिया कार्रवाई हुई, उनके परिवार के लोगों को टॉर्चर किया गया, थाने में रख दिया गया, उस पर एक शब्द उन्होंने नहीं बोला। शायद इसलिए नहीं बोला कि उन्हीं की पार्टी की सरकार है। भारतीय जनता पार्टी ऐसे लोगों को और इस समुदाय के लोगों को अपने जाल में फंसा करके उनके साथ जुल्म करना चाहती है, लेकिन अब जनता समझ चुकी है और Bihar का जो खास तौर से भूमिहार ब्राह्मण है वो बीजेपी से आजिज आ चुका है और आने वाले चुनाव में गिरिराज समेत भारतीय जनता पार्टी को इसका बड़ा सियासी नुकसान होने वाला है। और ये इसलिए होगा कि भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने इस समाज के लोगों को सियासी हिस्सेदारी न देते हुए उनके ऊपर जुल्म भी किया। उसका जो एग्जाम्पल है वो श्रीकांत त्यागी है, जहां पर बहुत लोग, सारे हिंदुस्तान से लोग वहां जमा हुए थे और उन्होंने अपनी आवाज़ रखी है और बीजेपी के खिलाफ आवाज़ बुलंद की है। लगातार अपडेट के लिए आप बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।